सबी साथ योगा स्वागत है एक नए वीडियो में आज हम बात करने जा रहे हैं मेडियम को सर्विसिज कार्ड को एक सविच की तरह कनफेगर करना यूजिंग एलाइन सर्विस यह हम कर रहे हैं जाटी जो बेटियस हैं उन्हें मेडिया प्रोवाइड करने के लिए सब्सक्राइड करने हैं तो इसके लिए अप्शन है मेडियम है जिसमें हम एक इंपुट देके आठ फीजिकल आउट्पुट ले सकते हैं और नमबर उफ इंटर्नल वीचिज कन्फिगरेशन पास्ट्रू रह सकते हैं हमारे बीटेस फर्दर इसी से मेडियम से अप्टिकली कनेक्टिड है तो चलिए इसके बार हम देखते हैं कैसे किया है यह चीज हमें सुमिद भाई और संजय जी ने सिखाई है उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद उनका और आप सभी का बेदाइंक्स की आप वीडियो बाच कर रहे हैं बैटल्मेंट डेवल्प्मेंट के लिए काम कर रहे हैं बीएसनल के तो आप सभी को भी थ तो सुबसे पहले सिस्टम लोगन करते हैं आप सब्सक्राइब आप सब्सक्राइब डेवल्प्मेंट के पहले सिस्टम लोगन कर लेते हैं जटी बीटियस एच प्लस स्नेकवर को अट करते हैं हाइस्पीड डाटा सर्विसिज के लिए और यहां प्रोनी हुए थर्टीन बीपीस की पीक स्पीड हमने चक कि है तो जो स्विच अब यूज करना चाहरे है उसकी एर्टू सर्विसिज में कि अच्छ को अने देखना है सबसे पहले अजीजी स्पोर्ट को आप में यूज करना चाहरे हैं कि सभी के अडमेंस्टर्स अब कीजी तो और उसके बार अच्छा सभी के अडमेंस्टर्स अब कर दिये हैं मुझे मुझे पावर लेवल देखने हैं जासे हार एक सर्विसिज में फिफ पोर्ट जी पोर्ट है तो उन्हें पांचमे काड उच्छे काड में फिफ पोर्ट पे इंपुट दिया है और हमें फादर उन्हेंटे आइट करना है तो उसके पर लमें देखने जा रहा हूं तो 165 पे देखें इंफिनिटी पार इंफिनिटी आड यानि कुछ दिक्त है फाइब उन्हें अल्डेट किये हुए है कुछ ना कुछ पूट कन्फिग्रेशन में हमें चेक करना पड़ाएगा किस वज़े से पावर लेवल नहीं रिसीव कर पा रहे है वोट अप नहीं आ रही है एडम स्टेटर सप है बोट का सप देख लेते हैं सप डाउन ना हो मैं सप बदल रहा हूँ कि अगर सप मिस्मेच का एरर हो चेंज में जाए फॉर दिमी चेंज करने के लिए मैंने सप जैक आउट किया यहां से डिलीट कर दिया इन्वेंटरी में सप को और अब नेया सप मैंने इन कर दिया है और इससे देख लेते है सप अपावी है यह नहीं ठीक है उसके बाद दुबार से पावर देखेंगे लेजर पे क्लिक आके लिंक स्टेडस अभी भी डाउन में अबड़ है अबड़ हमें पावर रिसीव ओरी मैंस 8.53 में पोर्ट अप हो गया अबड़ लिंक अभी भी कम्मिनिकेट फारेंड के साथ अबड़ के साथ कम्मिनिकेट नहीं कर रहा है इसके लिंक डाउन है एक स्वोलिशन तो हो गया जो पोर्ट सिंग ना होने का की साथ मिसमेच के वज़े से ना हो रहा है तो हमने साथ बड़ल दी है और पावर रिसीव ओर रहे हैं अबर ओफ एक्सपेरिमेंट है किस वज़े से नहीं होगा साथ बदलना पहला आप बदल नहीं सकती जली अपनी बदल लिए यह जो भी सिस्टम का आपके पास है अगर आप एंटी आर में है तो अलग बाद है आप आप अगर आप आप अगर क्रेंग विए आप करने आप आप झाल झाल पांच रिकार्ड पे बदल के चेक कर रहा हूँ यहने इसे भी बदली है चेक आउट करके डिलीट किया और नहीं इसे प्रिन कर देते हैं अंदरा सुचास टेन मेटल स्पसिफिकेशन की इसे पी उज़ कर लहा हूँ तो यहां अब था यहां एक आटो निगोशिएशन डिसेबल करके देखते हैं क्या पता यह काउं कर जाएं अब देखते हैं अब आपका कोई सिस्टम इसी से कनेक्टेड़ है जिसे एस्टीम पोट से कोई फरतर सिर्पी कनेक्टेड़ है तो अब इसी जी आपका कोई सिस्टम इसी से आपके जनरवाइज कोई जरूरी नहीं है यह जो भी वी सेजी आप उसके साथ कम्मिकेट करवाना चाहरे है वह वी सेजी आपकर सकते हैं तो यह हो गया है सब्सक्राइब हो चुकी है तो चलिए सर्विस इच फाइव देखते हैं तो यह सैप के सब्सक्राइब नहीं है तो हम फारेंड के साथ कम्मिकेट कर पा रहे हैं तो यह हम तो इसक अपकर बदली और आपकर दो उन्हें उसका disable किया तो यह port communicate कर रहा है यह सेम हम 6 port च्छटे कार की 5 port के साथ भी एक पर पर उनिक शेशन disable करके देखते हैं Done, link status up यह disable रखा है तो यह सेम करते हैं disable and submit अब इसका भी link status देखेंगे L2 service age 6 port configuration ठीक है यहां भी up है तो हमारा input देने का physically input हमारा सही हो चुका है जो सबसे पहला step हो गया है input को card के साथ connect करना तो उसके बाद अब दूसरा step है आप सभी BTS साइटों के VLAN आपको पताने ची input VLAN range क्या है किस spot को optical media देना है किसको electrical देना है तो उसस अभी आप पहले तहर कर सते है जैसे आप उसे साइट के लिए तो सबसे पहले हर एक साइट के लिए flow point क्रेट करेंगे तो flow point service provisioning flow point template flow point template में site name दिया cvlan select किया range देंगे हम 3 VLANों में provide किये गए है 2G, 3G and OM तो तीनो तीनो VLAN टाइप करेंगे cvlan range में तीन VLAN टाप के और इसके बाद create कर देंगे create view यह एक villain create हुआ है हमने कोई syntax में दिक्कत हो यह पहीं न कहीं तो यह आप शेवर केजिए कि आप कुछ जो भी create कर रहे हैं उसमें कहीं syntax का है कोई VLAN का कोई दिक्कत ना हूँ क्योंकि अगर कहीं कोई गालत है तो site run नहीं होपाएगी तो इसीज को ध्यान से अगरे cvlan cvlan में आप देते हैं 2gvlan 2559 कोमा से separate करना है तीनो vlan को तो 2.593059 om का vlan site के लिए और फिर 3.5930vlan करें करें और फिर फिर्फ्ट पोर्ट जो अमने इन्पुट किया था तो फिर्फ्ट में हम site related flow point select करेंगे जो हमने create किया था जैसे BTS के लिए हमने create किया और उसे हमने यहां select करके कर तो यह हो गया एक e-line create तो दूसरा भी लेंग create करेंगे दूसरी site के लिए दूसरी site है मेरी mini secret fathayvad यह मेरी optical optical पे run होने site optical में एक issue आते है हमारा port fx है और site जटी bts में जो optical port है वो जी communicate करता है तो advantage यहा तो आप sfp बदलिए sfp आपके port mean site किजिए या फिर jetty engineers जो है वो अपने bts में उसे replace करें एक fx के साथ ताकि sfp में इसमेच कर रहना है और पर communication हो ताकि sfp में दूसरी site का footprint create कर दिया है अब दूसरी site के लिए भी line create करेंगे झाल झाल संदब झाल झाल सबस्दप झाल झाल सबस्प्राव झाल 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 तो इस तरह के से सभी अलग अलग साइटों के लिए अपनोप्रेट के जिए सभी साइटों के लिए एलाइन सर्विस क्रिएट के जिए और कहें कि कोई भी बॉर्ट अपको होने का इस्यों तो वहाँ ऑटो निगोशियेशन इपर डिसेबल रखिये सभी की सभी इंथरनेट पोर्ट कन्फिगरेशन में अद्विस स्टेटों कीजिए और ओटो निगोशियेशन डिसेबल रखिये यह मैं मेरे के समतार हूँ अगर आप सिदार नसी से गनेक्टिड हैं वहाँ कोई और इन बीटोइन मेडिया नहीं है और अगर आपको ओटो निगोशियेशन स्टेटस कम्प्लीट है तो इसे डिसेबल करने की जरूरत नहीं है तो यहाँ देख लेते हैं मैं जो पांच वोट इनपूर्ट सेलेक्ट किया जो इस साइड के लिए करेड किया धिया और केरीट कर दिया है जो झाल इमने हुआ है तिनों विलन उचरू पास कीजिया है इंपुट पोर्ट के जो विलन हमने रहें स्पेसिफाइक है इसका कहीं यूज नहीं हुआ है तो आप चैनले से स्केप्पी कर सकते हैं जैसा कि हमें इलाइन सर्विस करेट करते टाइम देखा था जो पोर्ट कन्फिगरिशन है वो बन रहता है डिफाल्ट मोड में यहां में एलाइन सर्विस क्रिएट कर देख सकते हैं किसी भी पोड की पोड कल फॉरेशनों से विलाइन पसाइं नहीं करें तो डिफाल्ट है वही रहने दीजिए तो रेंज स्पेसिफाइग कैसे कर सकते हैं वह आप देख सकते हैं तीन ग्रेंज है जैसे मेर पास तो 2556-2559 इन्हें रिफ्रेंशेट किया देश से उसके बाद अगली रेंज देन इस पर नमने कॉमा से रेंज अलग करने के लिए तो फिर ओम की रेंज 3056-3059 देश तो ये तीनों गी रेंज रेंज शो कर रहा है तो ये इन्पुट हमने स्पेसिफाइग कर दिया है साइट के लिए एको फ्लोपांट के रेट कर दिया देता हम आखको सीविलेंड रेंज टाइब कीजिए ओजी ओए ओए एंड त्रीजी शीक्रेंस आगे पिछे पिका सकते हूं कोई मैटा नहीं रगता पर दिफ्रेंशेटेड होने चाहिए उकोमा से एक वह एक फ्लोपांट करेड़ करने बाद व्यू कीजिए तीन वी लैंड स्पेसिफाइग हुए है या नहीं हुए है अगर नहीं तो उसे तुपारा करेड़ केजिए परपर सेंटेक्स के जाट अगर नहीं हुए है तो इस तरीके से हम सभी साइटो के लिए मेडिया रेडि कर सकते हैं अप्टिकल, इलेक्टिकल और वी सेटिकल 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 और विलन पास्ट करना चाहते है या फिर स्टीन 16 पोर्ट के दुरू कोई सिस्टम आपका कम्निकेट कर रहा है तो तो वो दुन्नों चीजह आप देख सकते है तो थैंक्स फर वाचिंग वीडियो सब्सक्राइब कीजिए चैनल वीडियो शेयर कीजिए प्लीज प्लेज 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 तो यही रिक्वेस्ट है आपसे मेरी कि जो कुछ आप जानते हैं सिरफ अपने पास से मत रखिये दूसरों के आज साथ शेयर कीजिए ताकि हमारा और्गनेजेशन डेवलप हो रखिये जानते हैं झाल जानते हैं